कल यानि 11 अप्रेल को उत्राखंड में चुनाव होने हैं ऐसे में नेताओं में जुबानी जम भी शुरू हो गई है नैनिताल लोकसभा सीट पर कॉंग्रेस और भाजपा के बीच जगड़ी टक्कर है हाला कि कॉंग्रेस सी अपनी जीत का दम भर रहे है तो वहीं उत्राखंड के पूर मुखे मंत्री और कॉंग्रेस प्रतियाशी हरीश रावत के बड़े बेटे विरेंदर रावत का कहना है कि उत्राखंड की पांचों सीटों पर कॉंग्रेस प्रतियाशी जीत कराएंगी इस दुनान पूर्व राजय मंत्री राहुल यादव भी केंज सरकार पर जम कर बड़ से उन्हें ने कहा कि डबल इंजन के सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है उत्राखंट की नैनिताल लोकसबा सीट को काफी होट सीट माना जा रहा है कारण है खुद उत्राखंट के पूर्व मुख्य मंत्री इस सीट से कॉंग्रेस के परतियाशी है तो अभी हमार साथ मोजूदन के बड़े बेटे विरंदर रावज जी विरंदर जी क्या कुछ देख रहा है इस बाग क्या कुछ होने जा रहा है गैरा अप्रेल को पर्थम सेरण का चुराओ होने जा रहा है जिसमा हमारे उदम सिंग नैनी ताल उदम सिंग नगर जिस पर हरीश रावज जैसे कदावर निता खुदी मैदान में हैं कॉंग्रेस के टिकेट पर और मैं कुटीमा से लेके जस्पुर्तक और नैनी ताल से लेके बीम ताल और हल्दवानी सभी जगह मैं पूरे छेतर मगून चकाओं अब तक 14 विदान सभाओं में तो मेरे देखने में जो आया है कि हरीश रावज जी के प्रती लोगों की एक दिवानगी है और उन्होंने जो कारी किये थे जे मुख्य मंत्री लोग चाहते हैं कि दुबारा हरीश रावज जी इस परदेश के मुख्या बने परदेश के मुख्य मंत्री बने और आज चुनाओ लोकसभा का है और वो एक मिदवार के रूप में हैं तो निश्चे तोर पर यहां से ढाए लाग मतों से भी ज्यादा मतों से वो जीट के जाएंगे दूसी तरफ हमारे राहूल गांदी जी हैं जिन्हों है तीन राजिójं में आपने देखा हो का राधिस्तान मत-परदेश ऐा सेथिस गाड़ में उन्हों रोस्त चुना शुनाओ के वकत मादा 처음 हैं बनाने माफ से यूग करेंगे हमाई सरकार बनती है तो हम किसानों का कर्ज करज माफ करेंगे और आपने देखा होगा कमला जी ने सबसे पहली फाइल अगर कोई साइन की तो किसानों के करज माफी का इसका आरति यह है कि कांगरेज जो कहती है वो करती है करें जी ऐसा है देखिए जो हमारे देश के प्रधान मंत्री हैं जो चो किदार के रूप में बसूर हैं और अभी बड़े भाई प्रेंद राबजी ने भी बताया जो हमारे PCC के मेंबर भी हैं उत्राखन से कि इस समय इन्होंने किसान को दोका दिया बेरोजगार युवा कर युवाओं को दोका दिया दो करोड युवाओं को नौकरी देने का बादा किया था जो दो लाक रुप यो जो उजगा नहीं दे पाएं तो मेरा कहना का मतलब यह है कि किसानों के लिए हमने तीन स्टेटों में हमारी सरकार आई राहुल जी ने जश दिन का टाइम मांगा था और हमने तीन दिन में उसको पूरा करने का काम किया और हम 15 लाक रुपे तो खाते में नहीं दे सकते हैं लेकिन जैसे विरेंदर भीया ने बताया भी कि 72 रुपे साल आना जो नियाय योजना अपनी भूतना पत्र में हमने एलान किया है उसको हम सरकार बनने पे भाइतराई कर रहा है और मोदी जी बिरियानी खाने जाते हैं पाकिस्तान में धोलब जाते हैं जापान में तो ऐसे चोर चोकिदार को हमें जो राफेल में हमारे साथ में दगावाजी की हमारे देश को हिंदूस्तान पाकिस्तान के ऊपर वो चनाव लड़ रहे हैं जो कि इस लोकसवा के सांसद होंगे और लोकसवा में जाकर उत्राखंड के नाम को उनों ने रोसन किया है पहला मुख्यमिंत्री उत्राखंड में ऐसा हुआ है जिसने उत्राखंड में विकास की नदियाभा दी जो आज बिलकुल डवल इंजन सरकार विफलो चुकी है जो पूरे दमदार तरीके से उत्राखंड में ने निताल में लगे हुए हैं और मैं एक बात और कहना देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि बरबाद गुलिष्टा करने को एक डाल पे उल्लू काफी है इंजाम गुलिष्टा क्या होगा जहां हर डाल पे उल्लू बै देख लिए यह कोई जनता का काम ने कर रहे हैं किसी कार्यकरता से अपने से नहीं मिलते किसी कोई विकास की कोई सारी विकासों पर इनोंने रोक लगा दिए उत्राखंड को पीछे करने का काम क्या है और हम यह हूने ने देंगे और मैं अपील करता हूं उत्राखंड की जन निदान